Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं हूं श्वेता सिंह। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूं moti ki kheti करने वाले संजय गंडाटे की प्रेरक कहानी। moti ki kheti कर देश में नाम रोशन करने वाले किसान संजय गंडाटे के तालाब से बारह सीप चोरी हो गए। इसमें चौबीस सौ मोती थे। इनकी कीमत सात लाख बीस हजार रुपये होने का दावा किया जा रहा है। इससे पहले भी गंडाटे के तालाब से पाँच हजार सीप चोरी हो गए थे। इससे गंडाटे का करीब पच्चीस लाख रुपए का नुकसान हुआ था, जिसके कारण उन्होंने अपना व्यवसाय बंद कर दिया था। अब गंडाटे ने दोबारा moti ki kheti करना शुरू कर दिया है। इतने के बावजूद भी उन्होंने हार नहीं मानी। गंडाटे ने अपने करीबी योगेश्वर कावल के खेत स्थित तालाब में तीन हजार पाँच सौ सीप में मोती के सात हजार बीज डाले थे। अब आइए जान लेते हैं कि संजय मोतियों की खेती कैसे करते हैं। संजय दस बाई दस फीट के तालाब में मोतियों की खेती करते हैं। सबसे पहले बंद सीपों में खांचे लगाकर उनमें मोतियों का बीज डाला जाता है। फिर इन सीपों को बंद कर जाली के सहारे पानी में डाल दिया जाता है। कुछ महीनों के बाद इनमें मोती तैयार हो जाता है। संजय ने बताया कि वे साल भर में करीब ग्यारह से बारह लाख रुपए आसानी से कमा लेते हैं। संजय डिजाइनर मोती की भी खेती करते हैं। संजय ने डिजाइनर मोती तैयार करने की तकनीक भी खोजी है। मोतियों को तैयार करने के लिए उन्होंने खास तौर पर खांचे बनाए हैं। इन खांचों में वे गणपति, बुद्ध, होली, क्रॉस साइन जैसे डिजाइनर मोती भी तैयार कर चुके हैं। बाजार में ये मोती तीन सौ रुपये प्रति नग के रेट से बिकते हैं। तो दोस्तों, ये थे moti ki kheti कर लाखों में कमाई करने वाले संजय गंडाटे की प्रेरक कहानी। तो उम्मीद है यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिए। अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए, ताकि मेरे नए वीडियो के अपलोड्स की जानकारी आपको मिलती रहे। जिन्होंने मेरा चैनल पहले से सब्सक्राइब कर लिया है उनका बहुत बहुत धन्यवाद मुझे सपोर्ट करने के लिए। मैं आपसे फिर मिलूंगी एक नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। Thanks for watching my video. Bye.